हेलो एवरीवन, आज डेट है सिक्स ऑफ दिसंबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि नॉर्थ मैसेडोनिया को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था अमरनाथ को लेकर के, तो अमरनाथ केव, अमरनाथ टेम्पल को अगर हम मैप में व्यू करें तो अमरनाथ टेम्पल एक इंपॉर्टेंट हिंदू श्राइन के रूप में जम्मू एंड कश्मीर यूटी में लोकेटेड है और श्रीनगर से कुछ हंड्रेड किलोमीटर की डिस्टेंस पर यह एग्जिस्ट करता है। हर साल अमरनाथ टेम्पल को लेकर के अमरनाथ यात्रा ऑर्गेनाइज की जाती है और इस साल की जो अमरनाथ यात्रा ऑर्गेनाइज की गई उसमें फ्लैश फ्लड, हैवी रेनफॉल देखने को मिली थी, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही थी। अच्छा, उस टाइम जो है वो उस फ्लैश फ्लड को, हैवी रेनफॉल को क्लाउड बस्ट डिक्लेयर किया गया था, लेकिन बाद में ये बोला गया कि वो क्लाउड बस्ट नहीं था। तो क्लाउड बस्ट की क्या डेफिनेशन है वो आप कमेंट बॉक्स में बताओगे। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर तमिलनाडु में जो पार्टी अभी रूल कर रही है डीएमके, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को रिव्यू करने के लिए बोला है कि अभी 10% ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन, ईडब्ल्यूएस कोटा को जो अपहेल्ड किया है जुडिशरी ने, उसको दोबारा से रिव्यू किया जाए। ओके, अब देखो सुप्रीम कोर्ट इसको एक्सेप्ट करके इसको रिव्यू करती है नहीं, अभी तक जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है उन्होंने जो अपहेल्ड किया है, जो रेगुलर किया है ईडब्ल्यूएस कोटा को, वही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप कमेंट बॉक्स में बता दोगे कि ईडब्ल्यूएस कोटा कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जो है वो लाया गया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन डाली गई कि जो डिसीटफुल कन्वर्जन होता है, मतलब एक रिलीजन से दूसरे रिलीजन में जो कन्वर्जन देखने को मिल रहा है, उसके सॉल्यूशन की यहाँ पर बात की गई है कि उसके सॉल्यूशन के ऊपर जो है वो काम किया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि देखो इसका सॉल्यूशन ढूंढना तो ज़रूरी है। सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि किसी भी कम्युनिटी को, किसी भी रिलीजन को हेल्प करना जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब आप चैरिटी अगर करते हो तो वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन चैरिटी के नाम पर फिर अगर कन्वर्जन किया जाए तो ये गलत है। मतलब किसी भी पर्सन का जो आ, जो भी राइट है, फंडामेंटल जो राइट्स हैं, उनको आप वायलेट कर रहे हो, उनको एक तरीके से आप कुछ ग्रीड के नाम पर उनको चेंज करने की कोशिश कर रहे हो। चाहे उनकी फैमिली कंडीशन या उनकी इकोनॉमी कंडीशन अच्छी नहीं है तो उसका एक बेनिफिट लेकर के जो एक कन्वर्जन किया जाता है वो गलत है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो यहाँ पर आप सभी को पता है, कल भी हमने डिस्कस किया था कि जर्मनी के जो मिनिस्टर हैं एनाबेला, वो इंडिया की विजिट पर हैं और हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर ने उनके साथ में डिस्कशन किया। बहुत सारे एग्रीमेंट स्पेसिफिक अगर हम बात करें तो माइग्रेशन एग्रीमेंट के ऊपर स्पेसिफिक यहाँ पर दोनों कंट्री ने फोकस किया है कि अगर एक पर्सन इंडिया से जर्मनी और जर्मनी से अगर इंडिया आता है तो उनको बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो ईजीली एक्सेसिबल हो सके। दूसरी यहाँ पर मेन फोकस था रशियन ऑयल परचेज को लेकर के। तो हमारे इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं उन्होंने इंडिया के स्टैंड को डिफेंड किया है। उन्होंने बोला है कि यूरोपियन कंट्रीज जितना रशिया ऑयल परचेज करती हैं उसका सिर्फ और सिर्फ हम वन सिक्स्थ पार्ट जो है वो परचेज कर रहे हैं, तो इस बात के ऊपर इश्यू नहीं होना चाहिए। दूसरा यहाँ पर मेजर इशू ये है कि रशिया का जो ऑयल है उसकी प्राइस जो है वो G seven countries, European Union and western countries ने मिलकर के एक कैप डिसाइड करने की कोशिश की, तो इंडिया के ऊपर वो फोकस करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि रशिया यूक्रेन वॉर स्टार्ट होने के बाद में मेजोरिटी में अगर हम देखें तो इंडिया में इंपोर्ट रशियन ऑयल का काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। तो इसके बारे में यहाँ पर बोला गया है कि इंडिया भी इस प्राइस कैप में शामिल हो ताकि जो भी इशू है या फिर रशिया यूक्रेन वॉर में जो डिस्कशन नेगोशिएशन जो प्रोसीजर है वो एस्टेब्लिश नहीं हो पा रहा है, तो अगर इंडिया भी यहाँ पर सपोर्ट करता है तो इन सारे पॉइंट्स के ऊपर फोकस किया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर डिस्कशन किया गया कि टेररिज्म को लेकर के और भी अदर इश्यूज है, इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी को लेकर के काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन किया गया। तो इंडिया और जर्मनी के कुछ रिलेशंस की अगर हम बात करें तो देखो 2022 में जर्मनी जी सेवन कंट्रीज़ को चेयरमैनशिप कर रहा है और इंडिया जी ट्वेंटी ग्रुप की हमें अभी चेयरमैनशिप मिली है। तो यहाँ पर यह बोला गया है कि अगर दोनों कंट्री अपने आप में कोऑपरेशन दिखाते हैं तो बहुत सारे इश्यूज जैसे कि food security, energy, defence security, green development, environment, climate change, इन सभी के ऊपर फोकस करते हुए बहुत अच्छा अपना रोल प्ले कर सकता है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखो इंडिया और जर्मनी जो है उनके काफ़ी ज़्यादा कॉमन ऑब्जेक्टिव भी हैं। जैसे कि दोनों के दोनों जो कंट्री हैं वो जी फोर ग्रुप के मेंबर हैं। जी फोर ग्रुप में इनके अलावा जापान और ब्राज़ील है और ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट मेंबरशिप हासिल करने के लिए ग्रुप जो है वो काम कर रहा है। तो कुछ कॉमन ऑब्जेक्टिव हैं, अगर दोनों कंट्रीज मिलकर के अच्छे से वर्क करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट, काफ़ी ज़्यादा रिजल्ट देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये डल लेक की इमेज जो है वो आपको यहाँ पर दी हुई है। ये सिकारा यहाँ पर एस्टेब्लिश कर रखे हैं। टेम्परेचर के बारे में बताया गया है कि काफ़ी टेम्परेचर जो है वो नीचे यहाँ पर गिर रहा है।
देखो, सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट गवर्नमेंट को वार्निंग दे दी है कि पंजाब में जो लिकर का लेवल जो बढ़ता जा रहा है, साथ ही साथ में ड्रग्स जो बढ़ती जा रही है, इसकी वजह से जो हमारा यूथ है वो काफ़ी ज़्यादा नुकसान में जा रहा है। और न सिर्फ पंजाब स्टेट, इसकी बाद में बॉर्डर एरियाज़ को क्रॉस करते हुए ये जो भी ड्रग्स है, लिकर है, वो पूरे कंट्री में स्प्रेड हो रही है और हमारे यूथ को सबसे ज़्यादा इफेक्ट कर रही है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल जो अभी हमने फ्रंट पेज पर डिस्कस किया कि हमारे सुप्रीम कोर्ट ने जो कन्वर्जन ऑफ रिलीजन के बारे में जो इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट दिया है उसी को यहाँ पर बताया हुआ है। और इस आर्टिकल में क्लियरली बोला गया है कि रिलीजन की जो फ्रीडम है उसको और अच्छे से हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं जब स्टेट जो है वो फेथ के मैटर से अपने आप को काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंट रखे, काफ़ी ज़्यादा दूर रखे, तब जा कर के जो फेथ है, जो रिलीजन है, उसमें जो फ्रीडम है उसको मेंटेन किया जा सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर ईरान में जो प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है उसके बारे में यहाँ पर है। कल हमने डिस्कस किया कि वहाँ के अटर्नी जनरल ने स्टेटमेंट दिया कि जो भी वहाँ की इस तरीके की जो पुलिसिंग है, मोरालिटी पुलिस, उसको ख़त्म किया जाएगा। ओके, तो लेकिन यहाँ पर ये बताया गया है कि जो प्रोटेस्ट है वो अभी रेगुलर है क्योंकि कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पर नहीं देखने को मिला है। तो आर्टिकल जो है उसमें बोला गया है कि जो प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है इसको सीरियस इस इंस्टेंस के रूप में लेना चाहिए कि चेंज की ज़रूरत है और टाइम के अकॉर्डिंग जो फ्रीडम है, जो प्राइवेसी है, उसको मेंटेन करने की ज़रूरत है और उसी के अकॉर्डिंग जो है ये मोरलिटी पुलिस का जो कॉन्सेप्ट है इसमें काफ़ी ज़्यादा चेंज होने चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ पर जो राइटर हैं वो फॉर्मर स्पेशल डीजीपी रह चुके हैं छत्तीसगढ़ के आर के विज, और इन्होंने इम्पोर्टेंट बात बोली है पैरोल को लेकर के और फोरलो रूल्स को लेकर के। राइटर का ये बोलना है कि ये जो पैरोल को लेकर के जो भी इशू है, या फिर यहाँ पर बताया गया है कि प्रिजन रिफॉर्मिस्ट ये सब जो है वो स्टेट लिस्ट में आते हैं सेवन शेड्यूल के अंडर, और जब स्टेट लिस्ट में आते हैं तो हर स्टेट जो है वो अपने अपने अकॉर्डिंग जो है इसमें चेंज करता है। आर्टिकल को स्टार्ट किया गया है कि डेरा सच्चा सौदा के जो चीफ गुरमीत राम रहीम जो है उनको ट्वेंटी ईयर की जो जेल दी गई थी, तो उनमें उनको टाइम से पहले क्या कर दिया गया है, पैरोल पर बाहर निकाला गया है। और इसी बीच में उन्होंने फोर्टी डे का पैरोल के टाइम में ऑनलाइन सत्संग जो है वो अक्टूबर में ऑर्गेनाइज भी किया। दूसरा एग्जाम्पल है एस नलिनी का, जो राजीव गांधी असैसिनेशन केस में उनको पनिशमेंट मिली थी और वो लाइफ इम्प्रिजनमेंट जो पनिशमेंट है उसको सर्व कर रही थी, तो टाइम टू टाइम जो है उनको पैरोल दी जा रही थी और उनको बहुत बार उनका पैरोल जो दिया गया 2021 में वो उनके रिलीज तक जो है एक्सटेंड किया गया। ओके, तो प्रिजन एक्ट 1894 और प्रिजनर्स एक्ट 1900 ये जो है इनमें पैरोल को लेकर के और फॉरलो को लेकर के कोई भी स्पेसिफिक प्रोविजन नहीं है, ऐसा यहाँ पर बताया हुआ है। दूसरा बोला गया है कि प्रिजन एक्ट जो है उसका सेक्शन फाइव नाइन जो है, फिफ्टी नाइन जो है, वो स्टेट्स को एम्पावर करता है कि आप जो है वो शॉर्टनिंग ऑफ सेंटेंसेज, ये मतलब जो सेंटेंस है, जो भी पनिशमेंट है उसको शॉर्ट कर सकते हो। और ये सब किसके बेसिस पर, जो गुड कंडक्ट प्रिजन में जो गुड कंडक्ट दिखाया गया उसके बेसिस पर ये रिवॉर्ड दिया जा सकता है। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में बोला गया है कि अगर हम अदर अदर जो स्टेट है उनके बारे में बात करें तो अदर अदर स्टेट में इनको लेकर के रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। जैसे कि उत्तर प्रदेश को लेकर के यहाँ पर बताया गया है, Uttar Pradesh rules provide for the suspension of sentence without mentioning the term parole और फॉरलो और leave by the government generally up to one month. मतलब कोई स्पेसिफिक टर्म टाइम नहीं बताया हुआ है और एक मंथ का वहाँ पर हो सकता है। और ज़्यादा से ज़्यादा ये जो suspension, the period of suspension may exceed even twelve months with prior approval of the governor, बारह महीने तक उसको इंक्रीज किया जा सकता है। महाराष्ट्र के रूल की अगर हम बात करें तो वहाँ पर कन्विक्ट को फॉलो के लिए, फॉलो मतलब कुछ टाइम की छुट्टी के लिए, आ, कुछ टाइम के एक तरीके से उनको जो प्रिजन है उससे बाहर निकाला जाए तो इक्कीस से अट्ठाईस दिन का है, depending upon the term of sentence कि कितने टाइम की उनकी जेल है उसके बेसिस पर ये टाइम पीरियड डिसाइड होता है। Emergency parole for fourteen days, regular parole forty five to sixty days. तो अदर अदर स्टेट के बारे में यहाँ पर बताया गया, जैसे हरियाणा के बारे में बताया गया है कि regular parole to a convict up to ten weeks in two parts और furlough for three to four weeks in a calendar year and emergency parole up to 4 weeks. Ram Rahim is on his regular parole. Though the Tamil Nadu rules of 1982 permit ordinary leave for a period of 21 to 40 days. Emergency leave is permitted up to 15 days to be spread over 4 spells. यहाँ पर इसके अलावा और भी अदर अदर स्टेट के बारे में यहाँ पर बताया हुआ है कि कितना टाइम घटाया जा सकता है, कितना टाइम बढ़ाया जा सकता है। केसेज के अकॉर्डिंग भी ये चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होती है। तो हीनियस क्राइम है तो वहाँ पर पैरोल जो है वो काफ़ी मुश्किल से देखने को मिलती है और अदर अदर स्टेट में मैरिज के बेसिस पर या फिर अगर फंडर राइट्स होते हैं तो उनके बेसिस पर भी जो है उनको छूट दी जाती है। तो यहाँ पर ये बोला गया है कि देखो स्टेट लिस्ट के अंडर आता है, हर स्टेट अपने अपने लेवल पर बनाता है। तो यहाँ पर राइटर का ये बोलना है कि हमें कोशिश की जानी चाहिए कि इस तरीके के इश्यूज को लेकर के एक कॉमन लॉ होना चाहिए। मतलब जो स्टेट है वो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट से अर्ज करें। और आर्टिकल कौन सा आता है, आर्टिकल 252, जिसमें दो या दो से अधिक जो है स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट को बोल सकते हैं कि आप हमारे लिए इस पॉइंट को लेकर के आप लॉ बनाइए। तो इसके बेसिस पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है लॉ भी बना सकती है। ओके, तो यहाँ पर एक कॉमन लॉ होना चाहिए, यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए। राइटर का ये बोलना है कि किसी इशू को लेकर के किसी स्टेट में जो है रिस्ट्रिक्शन ज़्यादा है, कहीं पर कम है, तो इसको लेकर के एक यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, तभी जा कर के जो इशू है उनको सॉल्व किया जा सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है टेक्स्ट पेज पर, और यहाँ पर देखो कुछ बातें बताई गई हैं कि यूएन ऑर्गेनाइजेशन से 117 कुछ यूनियन ऑर्गेनाइजेशन बॉडीज़ और अदर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो हैं, अगर उनसे कंट्रीब्यूशन मिलता है इंडियन एंटिटीज़ को तो ये एफ सी आर ए एक्ट 2010 के अंडर नहीं आएगा, ऐसा यूनियन होम मिनिस्ट्री ने क्लियर किया है। अभी क्या होता है कि फॉरेन से हमें कंट्रीब्यूशन मिलता है तो एफ सी आर ए एक्ट के अंडर आता है, उसमें देखा जाता है कि वो मनी जो है वो किस ऑब्जेक्टिव के लिए मिला है और जिन ऑब्जेक्टिव के लिए मिला है उनको सर्व किया जा रहा है या फिर नहीं किया जा रहा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो यहाँ पर कुछ डाटा है कि टूरिज्म, श्रीलंका जो है वो हमारे पास में एक आइलैंड नेशन, सदर्न पार्ट में अगर हम देखें, सदर्न ईस्टर्न पार्ट में, तो श्रीलंका में टूरिज्म सेक्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उनकी इकोनॉमी को मेंटेन किए रखने में। और श्रीलंका में टूरिज्म सेक्टर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हुआ। पहले वहाँ पर ईस्टर डे पर कुछ अटैक देखने को मिला, कुछ टेररिज्म एक्टिविटीज़ देखने को मिली, जिसकी वजह से फिर कोविड पेंडेमिक, इन सभी की वजह से टूरिज्म सेक्टर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक इशू जो है वो श्रीलंका के लिए लेकर के आया। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डाटा रख रखे हैं कि फिर से रिवाइवल स्टेज में आ रहा है और वहाँ पर फिर से टूरिज्म जो है, टूरिज्म जो है वो प्रमोट हो रहा है। ये जो आर्टिकल है इसमें इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी दो रिपोर्ट जो है वो प्रेजेंट टाइम में रिलीज़ की है। तो इन्होंने ये बताया है, इस रिपोर्ट में क्वेश्चन किया है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के टाइम में एक तो इन्फ्लेशन देखने को मिली, दूसरा लोगों की जॉब गई जिससे उनकी जो भी एक तरीके से परचेजिंग पावर जो है वो डिक्रीज देखने को मिली। तो इन सब का क्या मिला जुला इफेक्ट रहा, इन सब के बारे में यहाँ पर इस रिपोर्ट में बताया गया है ग्लोबल वेज रिपोर्ट 2022-2023 के लिए। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अगर हम बात करें तो इसमें बोला गया है कि देखो कोविड के टाइम में बहुत सारे लोगों ने अपनी जॉब खो दी थी। जैसे एशिया पैसिफिक रीजन में अगर हम बात करें तो 22 मिलियन जॉब जो है वो लोगों ने खो दी थी। दूसरा यहाँ पर दूसरी जो रिपोर्ट है ना वो Asia Pacific employment and social outlook 2022 है, ओके, जिसमें ये बताया गया है कि एशिया पैसिफिक जो एरिया है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोगों में जॉब जो है वो डिक्रीज हुई थी। देखो अब ये जो कोविड पेंडेमिक रहा, क्या इसमें अलग-अलग कंट्रीज़ में इसका अलग-अलग इफेक्ट देखने को मिला? तो बिल्कुल देखने को मिला। देखो जो एडवांस्ड कंट्रीज है, जी ट्वेंटी जो ग्रुप है, वहाँ पर जो रियल वेजेस है वो काफ़ी ज़्यादा हाई रहा comparison to emerging G twenty countries such as India. मतलब जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहाँ पर इफेक्ट जो है वो फिर भी थोड़ा कम देखने को मिला, जो इमर्जिंग कंट्रीज है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिला है। ओके, तो आईएलओ ने अपनी इंपॉर्टेंट बात ये रखती है कि देखो जो भी सैलरी है, जो भी जॉब है, उसका इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए और इसके लिए जो है वो एक प्रोसीजर एस्टेब्लिश किया जाना चाहिए ताकि जब इक्विटेबल जो पेमेंट होगा तो इसी के बेसिस पर सस्टेनेबल वेज ग्रोथ जो है वो भी देखने को मिलेगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है तो विजिनजाम जो पोर्ट है केरला में इसको डेवलप किया जा रहा है, तो इसको लेकर के वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है। वहाँ पर जो लोग हैं उनको यहाँ से रिमूव किया जा रहा है, जो भी कोस्टल एरिया में जो लोग रह रहे थे, तो उन्होंने यहाँ पर प्रोटेस्ट किया है कि इसकी वजह से जो कोस्टल एरोजन है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा। साथ ही साथ में यहाँ जहाँ पर फिशिंग बेस्ड जो कम्युनिटी है उनका भी इसका इफेक्ट देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर ये बताया गया है कि क्या इंडिया के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा ये विजिनजाम प्रोजेक्ट जो है, तो बिल्कुल रहेगा। यहाँ पर ये बताया गया है कि जो भी मेजर इंटरनेशनल सी रूट है उनसे सिर्फ टेन नॉटिकल माइल्स की डिस्टेंस पर ये पोर्ट जो है वो एस्टेब्लिश रहेगा, जिसकी वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस जो है वो देखने को मिलेगा। ओके, तो काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा मैरीटाइम डेवलपमेंट में हमारी कंट्री को लेकर के और केरला को लेकर के। तो ये पोर्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर जो भी इश्यूज है उनको लेकर के प्रोटेस्ट के टाइम ये बोला गया है कि कुछ हमारी सेवन डिमांड है, उन सभी को यहाँ पर व्यू किया जाए, एक कमेटी जो है वो बनाई जाए, वो व्यू करे और उसी की रिकमेंडेशन के बेसिस पर फिर इसको एस्टेब्लिश किया जाना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जी ट्वेंटी ग्रुप की मीटिंग को लेकर के। तो हमारे प्रेसिडेंट ने सभी पार्टीज़ के जो हेड है उनके साथ में डिस्कशन किया कि जी ट्वेंटी जो ग्रुप की चेयरमैनशिप इंडिया को मिली है वो हमारे लिए एक मेन जो है, या फिर हम बात करें ग्रेट अपॉर्चुनिटी है कि किस तरीके से इंडिया अपने आप को रिप्रेजेंट करता है वर्ल्ड लेवल पर, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहेगा क्योंकि जी ट्वेंटी ग्रुप जो है उसका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले है पॉपुलेशन को लेकर के, ट्रेड को लेकर के, जीडीपी को लेकर के। ओके, तो यहाँ पर उन्होंने कॉपरेशन की बात की है कि सभी पार्टीज़ मिलकर के हम इनडायरेक्टली जो है या फिर मेन फोकस होना चाहिए कंट्री का डेवलपमेंट, उसके ऊपर हम काम करें ताकि जी ट्वेंटी ग्रुप की जो हमें हेडशिप मिली है उसमें हम अच्छा परफॉर्म कर पाएँ। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है फॉरेन पेज पर, और यहाँ पर अगर हम देखें तो देखो जो श्रीलंका है वो इंडिया के साथ में, इंडिया और न्यूजीलैंड दोनों के साथ में मिलकर के वो कोशिश कर रहे हैं कि कुछ ऐसी डील हो कि जो डेयरी आउटपुट है वो उनका ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज़ हो। तो यहाँ पर इंडिया की अगर हम बात करें तो उन्होंने नेशनल लाइवस्टॉक डेवलपमेंट बोर्ड उनके साथ में कुछ डिस्कशन किया है। साथ ही साथ में इंडिया में बहुत ही मार्केट लीडर अमूल जो है, जो काफ़ी अच्छे से एस्टेब्लिश उन्होंने अपने आप को किया है, तो उनके साथ में कोलेबरेटिव जो है वो डिस्कशन किया गया है कि किन पॉइंट्स के साथ में हम अपने आप को जो ग्रोथ कर सकते हैं ताकि जो भी डेयरी प्रोडक्ट्स को लेकर के जो इशू है अदर कंट्रीज़ पे जो अपनी रिलायबिलिटी है उसको हम डिक्रीज कर सकें। ओके, यहाँ देखिए, दूसरा यहाँ पर बताया गया है कि देखो जो ईरान है वहाँ पर जो भी हमने डिस्कस किया एडिटोरियल पेज पर भी, तो वहाँ पर कोई इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट या फिर रिटर्न स्टेटमेंट ना देखने की वजह से जो प्रोटेस्ट है वो रेगुलर वहाँ पर बना हुआ है। और मेजर इशू क्या था कि जो हिजाब जो है उसको अच्छे से कैरी नहीं किया गया था। तो यहाँ पर बात की जा रही है प्रोटेस्ट के टाइम में वीमेन जो है वो ज़्यादा इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। बात की जा रही है राइट्स की कि फ्रीडम और प्राइवेसी जो है उसको मेंटेन किया जाना चाहिए। और यहाँ पर चाइना सिटी जहाँ पर जीरो कोविड पॉलिसी को फॉलो किया जा रहा था, इन सबसे बाहर निकलने की चाइनीज़ जो सिटीज है वो कोशिश कर रही हैं ताकि जो भी इशू हैं उनको सॉल्व किया जा सके। और वहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट और भी अदर इशू जो भी उनकी सैलरी है इनको लेकर के उनकी लाइफ जो हेक्टिक हो रही थी उन सभी को सॉल्व किससे होगा, जो सॉल्यूशन है वो इससे देखने को मिलेगा। तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.